तो चलिए स्टूडेंट्स रिएक्शन करते हैं, रिएक्शन विद NaNO2HCl, ठीक है। चलो देखें, हाँ जी सर देख लेते हैं। देखिए भाई ध्यान से, चाहे NaNO2HCl हो चाहे HNO2HCl हो, इन दोनों का मतलब एक ही है बच्चे, इन दोनों का मतलब क्या है, एक ही है। चाहे NaNO2HCl हो चाहे HNO2HCl हो, इन दोनों का मतलब एक ही है। तो पहले रिएक्शन करवाते हैं प्राइमरी एलिफेटिक अमीन की, प्राइमरी एलिफेटिक अमीन की, और इसके साथ, इसके साथ किसकी रिएक्शन करवाएंगे, प्राइमरी एलिफेटिक अमीन की, और इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे प्राइमरी एरोमेटिक अमीन की, एरोमेटिक अमीन, ठीक है। पहले तो ये देख लेते, फिर चलेंगे प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी कैसे बिहेव करेंगे। तो देख लो प्राइमरी एलिफेटिक अमीन ले लूं तो C H three C H two N H two ले लिया मैंने, यह है प्राइमरी एलिफेटिक। एलिफेटिक का मतलब बेंजीन रिंग नहीं होनी चाहिए। यहां ले लूं मैं प्राइमरी एरोमेटिक लेनी पड़ेगी, तो बेंजीन के ऊपर क्या लगाना पड़ेगा बच्चे मेरे को, डायरेक्ट एन एच टू लगाना पड़ेगा। यह है प्राइमरी एलिफेटिक, यह है प्राइमरी एरोमेटिक। इन दोनों में ही क्या डालूंगा बच्चे मैं, H N O two H C L, H N O two H C L. इसमें भी क्या डालूंगा मैं, H N O two H C L डालूंगा, H N O two H C L. तो याद करो बच्चे, जब aniline H N O two H C L के साथ रिएक्शन करती थी तो हमने सेंडमेयर रिएक्शन पढ़ी थी, गेटरमैन रिएक्शन पढ़ी थी, उनमें डाइजोनियम सॉल्ट बनता था। डाइजोनियम सॉल्ट से हेलो ये क्या था, हेलोएरीन्स बनते थे, बेंजीन के ऊपर क्लोरीन लगती थी, ब्रोमीन लगती थी, आयोडीन लगती थी। तो इसका मतलब यहां पर क्या बनेगा, तो याद रखिए अपने पल्ले ये बात गांठ बांध लीजिए, यदि प्राइमरी एरोमेटिक अमीन है और वो H N O two H C L से रिएक्ट करती है तो बच्चे आपके पास बनेगा बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड, मतलब बेंजीन डाइजोनियम सोल्ट बनेगा, बेंजीन डाइएजोनियम क्या बनेगा, सोल्ट बनेगा। देखो बेंजीन तो बेंजीन हो गया, डाई मैंने हो गया दो, एजो मैंने नाइट्रोजन, ईएम मैंने सोल्ट, पॉजिटिव और इस पे नेगेटिव। तो देखो बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड सोल्ट बन गया। तो याद रखो दिमाग में, प्राइमरी एरोमेटिक है तो डाइजोनियम सोल्ट बनेगा, डाइजोनियम सोल्ट। लेकिन यदि प्राइमरी एलिफेटिक है बच्चे, एलिफेटिक है तो एच एन ओ टू की स्ट्रक्चर होती है बच्चे कुछ इस तरह से, O H N double bond O, ये होता है H N O two, H N O two ऐसे होता है। तो इसको पकड़ो, इसके ऊपर लिख दो, देखो O H N double bond O, इसके ऊपर लिख दो ऐसे O H N double bond O. तो देखो क्या बनेगा, ये यहां से तोड़ोगे, यहां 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 यहां, तो क्या क्या बनेगा देखो, C H three C H two O H बनेगा, मतलब alcohol, C H three C H two O H बनेगा अल्कोहल, एन टू गैस बनेगी, एन टू गैस प्लस में पानी बनेगा, पानी बनेगा।
सर यहां पे डाइजोनियम सॉल्ट क्यों नहीं बन रहा? देखो बाय चांस यहां पर आप डाइजोनियम सॉल्ट बनाते C H three C H two N two positive ऐसे ही बनता, सी एल नेगेटिव ऐसे ही बनता। लेकिन ये जो एरोमेटिक डाइजोनियम सॉल्ट है ये रेजोनेंस स्टेबलाइज है। देखो यहां से रेजोनेंस हो रही है ना, बेंजीन रिंग यहां डबल बॉन्ड छोड़ देगा, लेकिन यहां पर तो रेजोनेंस ही नहीं हो रही, तो ये अनस्टेबल होता है बच्चे। क्या होता है बच्चे? ये अनस्टेबल, तो ये टूट जाता है और टूटने के बाद ये क्या बना लेता है बच्चे? अल्कोहल बना लेता है। क्या बना लेता है? अल्कोहल। तो याद रखेंगे अब प्राइमरी एलिफेटिक अमीन है वो H N O two H C L के साथ क्या बनाएगी? अल्कोहल। देखो अल्कोहल। लेकिन यदि प्राइमरी एरोमेटिक अमीन है वो H N O two H C L या N A N O two H C L कुछ बोल लो, तो वो क्या बनाएगी हमारे पास? बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट बनाएगी। क्या बनाएगी? Benzene diazonium salt. Clear है, कोई डाउट नहीं है इसके रिगार्डिंग आपको, ठीक है। यहां अल्कोहल क्यों बनेगी? क्योंकि इसका जो बेंजीन ये इथाइल डाइजोनियम क्लोराइड है ये अनस्टेबल होता है बच्चे। क्या होता है? अनस्टेबल। चलिए ये तो बात थी हमारे पास एलिफेटिक और प्राइमरी एरोमेटिक में आप कैसे अंतर स्पष्ट करेंगे, तो आंसर आएगा H N O two H C L के बेस पर अंतर स्पष्ट करेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यदि आपके पास प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी अमीन आ जाए तो क्या करोगे? कौन सी कौन सी अमीन आ जाए बच्चे आपके पास? प्राइमरी अमीन आ जाए, आपके पास कौन सी अमीन आ जाए बच्चे? सेकेंडरी, और आपके पास कौन सी अमीन आ जाए बच्चे? टर्सरी अमीन आ जाए, ठीक है। तो कैसे डिस्टिंग्विश करोगे? तो मैं लिख लूं यहां पर प्राइमरी अमीन लिख लूं C H three C H two N H two, और इसमें क्या डाल दिया मैंने बच्चे? H N O two H C L. तो ये तो अभी अभी पढ़ा है हमने, यहां पर क्या बनेगी? अल्कोहल बनेगी। C H three C H two O H क्या बनेगी? अल्कोहल बनेगी। क्या बनेगी बच्चे? अल्कोहल, ठीक है। तो आप खुद से सोचिए भाई सेकेंडरी अमीन क्या बनाएगी, यहां पर सोचना है आपको खुद से। मैं एक बार मार्कर को इंक पिला दूं थोड़ी सी। सेकेंडरी अमीन क्या बनाएगी? सोचिए सोचिए भैया, सोचिए ये सोचिए क्या बनेगा यहां पर, क्या बनेगा यहां पर, ठीक है। प्राइमरी एलिफेटिक अमीन क्या बना रही है हमारे पास? अल्कोहल। सेकेंडरी ले ले तो ये लो सेकेंडरी ले लेते हैं यहां पर C H three N C H three then H. Reaction किसके साथ करेगी बच्चे? एच एन ओ टू के साथ। एच एन ओ टू की स्ट्रक्चर मैंने अभी अभी बताई, तो O H N double bond O होता है, ये होता है एच एन ओ टू की structure in the presence of H C L. किसकी प्रेजेंस में? एच सी एल की प्रेजेंस में। देखो प्राइमरी अमीन क्या बना रही है? अल्कोहल। ये सेकेंडरी अमीन ले ली मैंने, एच एन ओ टू के साथ रिएक्ट करेगी, तो बताइए बच्चे यहां से वाटर लॉस हो जाएगा नहीं हो जाएगा?
क्या लॉस हो जाएगा बच्चे यहां से? वाटर लॉस हो जाएगा बच्चे। क्या लॉस हो जाएगा? वाटर। तो क्या बन रहा है, देखो क्या बन रहा है, C H three N C H three, यहां से वाटर लॉस हो गया तो इस एन का बॉन्ड बनेगा इस नाइट्रोजन के साथ, इस नाइट्रोजन के साथ, और डबल बॉन्ड आ गया ओ। ये होता है कि येलो कलर का ऑयल। क्या होता है? येलो कलर का ऑयल बनेगा, ये इसका येलो कलर होता है। क्या होता है बच्चे इसका? Yellow colour. यदि ये येलो कलर का ऑयल बन गया, सुन लो बात ध्यान से, यदि ये येलो कलर का ऑयल बन गया तो कौन सी अमीन है? सेकेंडरी। यदि अल्कोहल बन गई तो कौन सी अमीन है? प्राइमरी। सर टर्सरी में क्या होगा? टर्सरी ले लेते हैं, ये लो C H three C H two then N then C H two. अच्छा इकट्ठा ही लिख दूं मैं इन तीनों को, ऐसे लिख दूं C H three C H two तीन बार और फिर आ गया नाइट्रोजन। बताइए टर्सरी ही है या नहीं है? हाँ जी सर, ये तो बिल्कुल टर्सरी है सर, क्लियर है? ठीक है, ये किसके साथ रिएक्शन करेगी बच्चे? एच एन ओ टू के साथ, एच एन ओ टू के साथ, in the presence of H C L. तो बताओ ये तो इसके पास तो लोन पेयर है, अब हाइड्रोजन तो बची नहीं पानी लॉस करने के लिए, तो ये लो इस एसिड के पास क्या है? एच प्लस। देखो एसिड के पास क्या है? एच प्लस। तो ये लोन पेयर एच प्लस पे अटैक करेगा, बेसिक नेचर पढ़ा था हमने अभी अभी पीछे, तो क्या बन जाएगा बच्चे? C H three C H two thrice N H, देखो एन एच, नाइट्रोजन पे कौन सा चार्ज आ गया? पॉजिटिव, ठीक है, और एन ओ टू नेगेटिव, ये सोल्ट बन जाएगा बच्चे। यहां पर क्या बन जाएगा? यहां पर सोल्ट बन जाएगा। अच्छी बात है भाई, क्या है? अच्छी बात है, ठीक है। तो यदि ये वाटर सोल्यूबल सोल्ट बन गया, ये वाटर सोल्यूबल होगा, वाटर सोल्यूबल, यदि वाटर सोल्यूबल सोल्ट बन गया तो टर्सरी अमीन है, यदि येलो ऑयल बन गया तो सेकेंडरी अमीन है, यदि अल्कोहल बन गई तो प्राइमरी अमीन है, और यदि बेंजीन डाइजोनियम सोल्ट बन गया, जो पीछे बना था बेंजीन वो एन टू पॉजिटिव वाला, तो एरोमेटिक अमीन है। तो क्या है? एरोमेटिक। इसका मतलब H N O two H C L या N A N O two H C L का यूज करके हम किस किस में डिस्टिंग्विश कर सकते हैं? प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी अमीन में एंड एरोमेटिक अमीन में भी तो कर सकते हैं। तो इन चारों के बीच में यदि पेपर में आ जाता है कि आप इसके और इसके बीच में कैसे डिस्टिंग्विश करेंगे, किस तरह से अंतर स्पष्ट करेंगे, तो आप ये वाली रिएक्शन लिख के आ सकते हैं, इनमें से कोई भी रिएक्शन। आपकी बुक में यहां पर येलो ऑयल में आगे एच टू एस ओ फोर डालकर आपको दिल लिख रखा होगा लीबरमैन नाइट्रोसो टेस्ट।
क्या लिख रखा होगा? लीबरमैन नाइट्रोसो टेस्ट दे रखा होगा। तो वो कुछ नहीं है भाई, वो इसी से आगे चलेगा येलो ऑयल के साथ ही, ठीक है। तो वो आप कर लेंगे अपने आप, वो कुछ इंपॉर्टेंट है भी नहीं इतना सारा। तो अभी मान लीजिए पेपर में ये क्वेश्चन आ गया भाई, हम मान लेते हैं एक बार पेपर में ये क्वेश्चन आ गया है तो आप कैसे करेंगे, ठीक है। लेट अस सी कि वो क्वेश्चन कैसे सोल्व होने वाला है, ठीक है। क्या है क्वेश्चन देखते हैं। पेपर में आ गया भाई कि आपके पास है एनिलीन और आपके पास है बच्चे ये C H two N H two, इसमें डिस्टिंग्विश करिए आप, इनमें अंतर स्पष्ट करिए, तो कैसे करेंगे? सोचो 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 ध्यान से, जल्दी सोचिए जल्दी। Yes yes, hurry up. How will you distinguish between these two और these three? ठीक है, try to find it out, let us solve. सोचिए सोचिए सोचिए। हाँ जी देखते हैं। ये तो क्या है बच्चे, ये तो है प्राइमरी एरोमेटिक। क्या है? Primary aromatic. लेकिन इस पे एन एच टू बेंजीन पे तो नहीं लगा हुआ ना डायरेक्ट, नहीं, तो ये है बच्चे प्राइमरी एलिफेटिक। क्या है? Primary aliphatic. यदि ये H N O two H C L के साथ रिएक्ट करेगी तो उनको बोलो कि ये जब H N O two H C L के साथ रिएक्ट करेगी तो ये बनाएगी हमारे पास डाइजोनियम सॉल्ट। क्या बनाने वाली है बच्चे? डाइजोनियम सॉल्ट बनाने वाली है, ठीक। लेकिन यदि ये H N O two H C L के साथ रिएक्ट करेगी बच्चे, H N O two H C L के साथ, तो ये क्या बनाएगी बच्चे? अल्कोहल। तो हमारे पास बनेगा बेंजाइल अल्कोहल। क्या बन जाएगा? Benzyl alcohol. और इस तरह से हम इन दोनों के बीच में क्या कर पाएंगे? इजीली डिस्टिंग्विश कर पाएंगे। कर लेंगे? हाँ जी सर, बिल्कुल कर लेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट आता है बच्चे हमारे पास फिर से प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी amines के बीच में डिस्टिंग्विश करने का एक और बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है हमारे पास, ठीक है। और वो है हमारे पास हिंसबर्ग्स टेस्ट। कौन सा है? हिंसबर्ग्स टेस्ट, ठीक। कौन सा बच्चे? हिंसबर्ग टेस्ट। बारी बारी कर लेते हैं। यदि आपके पास प्राइमरी अमीन है तो क्या होगा हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ रिएजेंट करेंगे तो। तो पहले तो हिंसबर्ग रिएजेंट आपको पता होना चाहिए। ये है मेरे पास बेंजीन, बेंजीन, और यहां पर है S double bond O double bond O C L. इसको बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड बोलते हैं। यहां लिख देता हूं मैं, इसको क्या बोला जाता है? बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड इसको बोला जाता है, बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड इसको बोलते हैं।
पहले रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हैं, प्राइमरी अमीन के साथ। जब बेंजीन सल्फोनाइड क्लोराइड मतलब हिंसबर्ग रिएजेंट प्राइमरी अमीन से रिएक्शन करता है, तो ये प्राइमरी अमीन है या नहीं है बता दो एक बार, C H two C H three बताइए है या नहीं है, ठीक है। फिर ले लेते हैं सेकेंडरी अमीन बच्चे, सेकेंडरी अमीन, ठीक है। पेपर में आप कोई भी टेस्ट कर सकते हैं, आप लिबरमैन नाइट्रोसो टेस्ट कर सकते हैं पेपर में, आप H N O two H C L वाला टेस्ट कर सकते हैं पेपर में यदि आ गया प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी में। आप हिंसबर्ग टेस्ट भी कर सकते हैं, क्या भी कर सकते हैं, हिंसबर्ग टेस्ट भी कर सकते हैं, कोई भी टेस्ट कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस रहेगी, वो आप पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो अब ये तो थी प्राइमरी अमीन की रिएक्शन। अब करते हैं बच्चे सेकेंडरी अमीन। तो अगेन किसके साथ रिएक्ट करेगी ना, सेकेंडरी अमीन भी रिएक्ट करेगी हमारे पास इसके साथ, बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड, और यहां पर लेनी पड़ेगी हमें सेकेंडरी अमीन। तो सेकेंडरी अमीन लूंगा तो मैं यहां पर एन एच करना पड़ेगा, यहां पर C H two C H three, यहां पर C H two C H three. देखो सेकेंडरी अमीन है या नहीं है, इस नाइट्रोजन दो कार्बन से जुड़ी हुई है, ये नाइट्रोजन सिर्फ एक कार्बन से जुड़ी हुई है। और नीचे लेनी पड़ेगी बच्चे हमें कौन सी अमीन, टर्सरी अमीन। अभी पता चल जाएगा कि इस टेस्ट के ऊपर, इस टेस्ट से हम कैसे रिएजेंट को हम चेक करेंगे कि प्राइमरी है, सेकेंडरी है, टर्सरी है। तो अगेन क्या ले लिया हमने बच्चे, benzene sulfonyl chloride, S double bond O double bond O that is C L plus N, tertiary लेनी पड़ेगी ना आपकी बार, C H three, C H three और सी एच थ्री, टर्सरी अमीन ले ली है मैंने बच्चे। कौन सी ले ली है, टर्सरी amines. तो देखो क्या होगा, यहां से श्योर हो कि एच सी एल जाएगा, श्योर हो कि एच सी एल जाएगा, हाँ जी सर श्योर है। तो आगे लिख दो रिएक्शन क्या होगी, बेंजीन है एज इट इज, ठीक, S double bond O S double bond O, then N H C H two C H three. बोलिए यहां पर ये बनेगा नहीं बनेगा, बनेगा सर। श्योर हो कि यहां से भी एच सी एल जाएगा, क्या जाएगा, एच सी एल, हाँ जी सर श्योर है बिल्कुल। तो बताइए क्या बनेगा, रिंग एज इट इज रहेगी आपके पास, then S double bond O S double bond O, then N, then C H two C H three, then C H two C H three. बोलिए श्योर हो कि ये बनेगा, यहां सोचिए <laughs> बेचारा है ही नहीं, तो यहां पर बोलिए कुछ नहीं बनेगा। तो सुनो, प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी अमीन में हिंसबर्ग टेस्ट के बेस पर कैसे डिस्टिंग्विश किया जाएगा। टर्सरी अमीन तो हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ रिएक्शन ही नहीं करती, तो टर्सरी अमीन तो हो गई बाहर, ये तो रिएक्शन ही नहीं करती, रिएक्शन ही नहीं करती, पता चल गया क्योंकि इस नाइट्रोजन पे हाइड्रोजन नहीं है तो ये रिएक्शन नहीं करेगी।
प्राइमरी अमीन भी रिएक्शन करती है, सेकेंडरी अमीन भी रिएक्शन करती है, लेकिन प्राइमरी अमीन आगे फिर किसी बेस के साथ रिएक्शन कर लेते हैं। देखो KOH के साथ या NaOH के साथ। क्यों सर ऐसा क्यों? क्योंकि इस पे अभी तक हाइड्रोजन बची हुई है ना बच्चे, देखो ये हाइड्रोजन बची हुई है, यस और नो। तो ये जो बेस है ना KOH में से OH नेगेटिव, ये इस हाइड्रोजन को ले जाएगा यहां से, तो फाइनली बेस डालोगे तो क्या बनेगा इसमें, देखिए बेस डालोगे तो बन जाएगा benzene S double bond O S double bond O N, hydrogen को ले गया बेस OH, तो यहां किसको छोड़ गया, N नेगेटिव K पॉजिटिव वो छोड़ गया बच्चे यहां पर इसके पास CH2 CH3। लेकिन जब आप इसमें KOH डालोगे तो यहां पर कोई भी रिएक्शन नहीं होगी। तो सर इसमें अंतर स्पष्ट कैसे हुआ, ये तो बता दो हमें कि अंतर स्पष्ट कैसे हुआ। तो देखो ये है मान लो इसमें प्राइमरी, इसमें है मान लो सेकेंडरी, और इसमें मान लो है बच्चे टर्सरी। तो इन तीनों में आप हिंसबर्ग रिएजेंट डालोगे, डाल दिया, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी। यदि कहीं पे कोई रिएक्शन नहीं हुई तो वो है टर्सरी अमीन, तो टर्सरी मैदान से बाहर। और जो ये जुगाड़ है ना, ये जुगाड़, ये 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 इसके ऐसे सफेद सफेद रंग के प्रेसिपिटेट बनेंगे, इसी तरह से प्रेसिपिटेट बनेंगे इसके दाने दाने से। या अब प्राइमरी अमीन भी रिएक्शन करेगी, सेकेंडरी अमीन भी, प्राइमरी भी रिएक्शन करेगी, सेकेंडरी भी रिएक्शन करेगी। अब ऊपर से इन दोनों में KOH डालो, KOH KOH बेस डालोगे। यदि सुन लो ध्यान से, KOH डालने के बाद ये जो प्रेसिपिटेट बने हुए हैं नीचे, ये घुल गए, क्या हो गए बच्चे, घुल गए, इसका मतलब आगे रिएक्शन हो गई है। तो यदि वो घुल गए तो प्राइमरी अमीन है, यदि वो नहीं घुले तो सेकेंडरी अमीन है। तो कौन सी अमीन है, सेकेंडरी। और इस तरह से आप क्या कर पाओगे, इनके बीच में डिस्टिंग्विश कर पाओगे। कैसे? हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ कोई रिएक्शन नहीं हुई, कोई प्रेसिपिटेट नहीं बना, तो टर्सरी अमीन है। प्रेसिपिटेट बन गया तो प्राइमरी भी हो सकती है, सेकेंडरी भी हो सकती है। अब उन प्रेसिपिटेट में KOH डालो, यदि वो KOH में घुल गए तो प्राइमरी है, KOH में नहीं घुले तो सेकेंडरी है। और यह है हमारे पास हिंसबर्ग्स टेस्ट। तो चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं एजो डाई टेस्ट की तरफ, ठीक है, किसकी तरफ, एजो डाई टेस्ट की तरफ। ये भी भाई आपकी बुक्स में दिया होगा तो आपको कंफ्यूज नहीं होना एजो डाई टेस्ट के अंदर। तो याद रखना, हम ये टेस्ट सिर्फ प्राइमरी एरोमेटिक देती हैं, प्राइमरी एरोमेटिक ये टेस्ट देती हैं, बाकी कोई नहीं देता, ठीक है, बाकी कोई नहीं देता। मतलब ये टेस्ट सिर्फ एनिलीन देगी, सिर्फ एनिलीन। क्या है टेस्ट ये देखो, मान लीजिए आपको कहीं पर पता करना है कि प्राइमरी एरोमेटिक अमीन है या नहीं है, तो आप डायरेक्ट एजो डाई टेस्ट कर सकते हो। तो देखो क्या होगा एजो डाई टेस्ट में, आपके पास एनिलीन होगी, एनिलीन, इसमें आप शुरू में डालोगे H N O two H C L, तो क्या बन जाएगा बच्चे, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड बन जाएगा। ये तो जानते ही हो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड बनेगा। इससे आगे का टेस्ट है ये, इससे आगे का टेस्ट। यदि आप बच्चे इस बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड की रिएक्शन, इस बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड की रिएक्शन किससे करवाते हो, फिनोल से। किससे करवाते हो, फिनोल से। याद करो हमने पढ़ी थी कपलिंग रिएक्शन, नौ से दस क्या होनी चाहिए बच्चे, पीएच। कौन सी रिएक्शन पढ़ी थी हमने, कपलिंग रिएक्शन। तो देखो क्या होगा, इसके पैरा पोजीशन पे ये जो हाइड्रोजन है ये HCl बना लेगी, क्या बना लेगी, HCl। तो क्या बन जाएगा आपके पास यहां पर, ये बन जाएगा रिंग एज इट इज, देखिए ring, ring as it is, फिर N टू, N टू मतलब nitrogen double bond nitrogen, N two मतलब नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, फिर उसके साथ ये रिंग जोड़ दोगे, ये वाली रिंग जोड़ दोगे और यहां आ जाएगा OH। कौन सी रिएक्शन है ये बच्चे, कपलिंग रिएक्शन। तो इस डाई का रंग होता है ऑरेंज, कैसा कलर होता है, ये जो कंपाउंड बना इसका ऑरेंज कलर होता है, ये डाई है, डाई क्या है ये, डाई। तो यदि वो डाई बन गई ऑरेंज कलर की तो तो प्राइमरी एरोमेटिक अमीन है, अदरवाइज नहीं है, ठीक। तो इसमें आप प्राइमरी एरोमेटिक, प्राइमरी एलिफेटिक कोई ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। प्राइमरी एलिफेटिक तो पता है हमें H N O two H C L के साथ क्या बना लेगी, अल्कोहल बना लेगी, तो वो तो डाई बनाएगी नहीं आगे, क्योंकि अल्कोहल तो डाई बनाएगी नहीं। तो यदि प्राइमरी एरोमेटिक है तो वो पहले तो डाइजोनियम सोल्ट बनाएगी और वो डाइजोनियम सोल्ट फिनोल के साथ रिएक्ट करके क्या बना लेगा, ऑरेंज कलर की डाई। यदि वो ऑरेंज कलर की डाई बनती है तो प्राइमरी एरोमेटिक अमीन है। कई बुक या इसको ऐसे भी लिख कर देती है, मैं आपको बता देता हूं भाई यहां पर कि ये आपके पास बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड है, क्या है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड है बच्चे, ठीक है। इसको मैं टेढ़ा लेटा लूं थोड़ा सा, टेढ़ा है ना, इसको लेटा देता हूं थोड़ा सा ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक। ये है N two positive C L negative. इसकी रिएक्शन आपकी बुक में ये भी हो सकता है कि बीटा नेप्थोल के साथ करवा रखी हो भाई, किसके साथ करवा रखी हो, बीटा नेप्थोल के साथ। एक दो तीन चार पांच, और यहाँ है बच्चे O H, this is beta naphthol, beta naphthol है ये। आपकी बुक में ये रिएक्शन भी दी हो सकती है, इसकी जगह पे ये रिएक्शन भी दी गई हो सकती है। अगेन पीएच कितनी रहेगी, नौ से दस। तो कुछ भी तो नहीं करना, यहां पर जो H है ना, यहां पर H, इसको हटा दो बच्चे, HCl बन जाएगा। सेम यहां पर जैसे HCl बना था, चाहे फिनोल के साथ करा दो चाहे बीटा नेप्थोल के साथ करवा दो, तो क्या बन जाएगा भाई, यहां पर रिंग बन जाएगी आपके पास N डबल बॉन्ड N, और देन ये कुछ इस तरह से आ जाएगा आपके पास कि डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, और ये कुछ इस तरह से आ जाएगा यहाँ पर। ये भी किस कलर की डाई होती है बच्चे, ये भी ऑरेंज कलर की डाई होती है।
तो जहां पर डाई बन रही है उसी टेस्ट को क्या बोलेंगे, एजो डाई टेस्ट बोलेंगे। क्या बोलने वाले हैं, एजो डाई टेस्ट। और इस तरह से हम primary aliphatic, primary aromatic amines की रिएक्शन या उनके बीच में डिस्टिंक्शन हम पढ़ पाएंगे। आई होप अब आपको भाई अच्छे से क्लियर है सारी की सारी चीजें, ठीक है। अच्छी बात है भाई, अच्छी बात है। चलिए बस एक दो केमिकल रिएक्शन और रहती हैं, फिर हम अपने लेक्चर को वाइंड अप करते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स अब रिएक्शन पढ़ते हैं थोड़ी बहुत एनिलीन की। किसकी रिएक्शन पढ़ लेते हैं, एनिलीन की। तो सबसे पहले है ब्रोमीन वाटर के साथ यदि एनिलीन रिएक्शन करेगी तो क्या प्रोडक्ट बनेगा, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यहाँ पर होंगी। तो देखिए नाइट्रोजन का जो लोन पेयर वो बहुत जल्दी जल्दी इलेक्ट्रॉन देता है भाई रिंग को। तो देखिए जल्दी जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा तो ये क्या बनेगा, ध्यान से समझ लेना। यहाँ पर मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना रहा हूँ एनिलीन की। तो ये लोन पेयर यहाँ गया बच्चे, ये यहाँ आ गया, तो क्या बनेगा नेक्स्ट स्ट्रक्चर में, यहाँ negative double bond double bond, यहाँ पर double bond N H two positive. फिर ये यहाँ जाएगा तो ये कहाँ जाएगा, यहाँ पर। तो क्या बनेगा अगली रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में बनेगा हमारे पास कुछ ये double bond negative double bond double bond N H two positive. अगली स्ट्रक्चर में ये यहाँ जाएगा तो ये कहाँ चला जाएगा, यहाँ पर। तो क्या बनेगा स्ट्रक्चर में हमारे पास double bond double bond negative double bond N H two positive. फिर ये यहाँ आएगा तो वापस ये यहाँ पर आ जाएगा, तो फाइनली आपके पास क्या बन जाएगा, double bond double bond double bond that is N H two lone pair, ये बनेगा। तो आप देख सकते हैं कि ऑर्थो पे भी नेगेटिव चार्ज आ रहा है, पैरा पे भी नेगेटिव चार्ज आ रहा है, ऑर्थो पे भी नेगेटिव चार्ज और जल्दी आ रहा है क्योंकि नाइट्रोजन की ये लोन पेयर डोनेट करने की टेंडेंसी ज्यादा होती है। ज्यादा होने से इस ऑर्थो पे और इस पैरा पे बहुत ज्यादा नेगेटिव चार्ज होता है, और बहुत ज्यादा नेगेटिव चार्ज होने से क्या हो जाएगा, जब आप ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन करवाओगे एनिलीन की, तो यहां पर भी ब्रोमीन लग जाता है, यहां पर भी ब्रोमीन लग जाता है, यहां पर भी ब्रोमीन, ट्राई सब्स्टिट्यूशन हो जाता है बच्चे। क्या हो जाता है, ट्राई सब्स्टिट्यूशन, मतलब तीनों जगह ब्रोमीन लग जाएगा। क्यों लग रहा है तीनों जगह ब्रोमीन, बताओ एक बार जल्दी से, क्या रीजन है? क्योंकि नाइट्रोजन का लोन पेयर बहुत जल्दी रिंग में जाने की कोशिश करता है, और रिंग में जाने के कारण रिंग के ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे बहुत ज्यादा नेगेटिव चार्ज आ जाता है, और वो नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोफाइल को बुला लेता है और ट्राई सब्स्टिट्यूशन हमारे पास हो जाता है। कौन सा सब्स्टिट्यूशन हो जाता है बच्चे, ट्राई सब्स्टिट्यूशन हो जाता है, ठीक है। लेकिन हमें चाहिए कि सर एक जगह ब्रोमीन लगना चाहिए, एक जगह, तो हम क्या करें बच्चे, एक जगह ब्रोमीन तभी लग सकता है जब इसका ये लोन पेयर रिंग में आने से मना कर दे, क्योंकि जितना ज्यादा ये रिंग में आएगा उतना ज्यादा ऑर्थो पैरा पे बुलाएगा ये, ठीक है। तो इसको कहीं बाहर खेलने भेजना पड़ेगा, बाहर खेलने भेजना पड़ेगा। तो इसको बाहर खेलने भेजने के लिए हमें कुछ करना पड़ेगा ताकि ये इतना जल्दी जल्दी रिंग में ना आए। जल्दी जल्दी रिंग में आएगा तो ट्राई सब्स्टिट्यूशन होगा, जल्दी जल्दी रिंग में नहीं आएगा तो मोनो सब्स्टिट्यूशन होगा। तो हमने क्या किया, हमने इसके साथ एक खेला खेल दिया भाई।
एक खेला खेल दिया हमने इसके साथ। हमने इसकी रिएक्शन पहले C H three C O O C O C H three के साथ करवा दी, एनहाइड्राइड के साथ। इससे क्या फायदा होगा सर? देखो देखो क्या करना है आपको, इसको यहां से तोड़ोगे, इस पे पॉजिटिव इस पे नेगेटिव, और इसकी हाइड्रोजन को हटा दोगे, इस पे नेगेटिव इस पे पॉजिटिव, इस हाइड्रोजन को इसके साथ हटा दो तो एसिटिक एसिड चला गया। देखो C H three C O O और एच ये आ गई तो एसिटिक एसिड चला गया, और ये ग्रुप ना इसके ऊपर लग जाएगा, तो इसके ऊपर लग जाएगा बच्चे ये ग्रुप। देखो ring as it is N H, इस एन एच के साथ कौन लग जाएगा? C O C H three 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 लग जाएगा। हाँ जी लग गया है C O C H three. Sir इसका क्या फायदा हुआ, अब क्या फायदा हुआ? देखो बच्चे इसका बहुत बड़ा बेनिफिट है। अब जो ये लोन पेयर अंदर आ रहा था ये बाहर भी जाएगा खेलने के लिए, देखो है ना, बाहर खेलने जाएगा, बाहर खेलने जाएगा, कहाँ खेलने जाएगा? बाहर। तो इतना जल्दी जल्दी ये रिंग में नहीं आएगा। तो अब डाल दो इसमें ब्रोमीन वाटर, क्या डाल दो? ब्रोमीन वाटर। चौक मौके पे चौका, बहती गंगा में हाथ धो लो, ठीक है। अब मोनो सब्स्टिट्यूशन होगा, पक्का गारंटी है। तो N H C O C H three तो रहेगा, ये तो रहेगा, या तो लगेगा ब्रोमीन ऑर्थो पे बच्चे, या फिर ब्रोमीन लगेगा पैरा पे। कहां लगेगा बच्चे? पैरा पे, ठीक है। दो ही जगह लग सकता है ना, ब्रोमीन या तो ऑर्थो पे और या फिर पैरा पे। लेकिन सर चलो ये तो सही है, और ये मेजर प्रोडक्ट बनेगा भाई, ये क्या बनेगा? मेजर प्रोडक्ट, क्योंकि पैरा पे ये दूर है तो इसकी और इसकी लड़ाई नहीं होगी ना, तो पैरा वाला मेजर रहता है एज कंपेयर टू ऑर्थो वाला। तो सर ये तो बता दो, चलो मान गए कि पैरा वाला मेजर बनेगा, लेकिन ये ग्रुप को कैसे हटाओगे आप? ये जुगाड़ भी तो हटाना पड़ेगा। तो इस जुगाड़ को हटाने के लिए बच्चे मैं आपको बता दूं, आप हाइड्रोलिसिस करवा दो बस। क्या करवा दो? हाइड्रोलिसिस, मतलब पानी ले आओ। देखो पानी लेकर आओगे ना तो H, H इसको मिल जाएगी और OH इसको मिल जाएगा। देखो पानी लेकर आओगे तो H इसको मिल जाएगी, OH इसको मिल जाएगा, तो क्या बन जाएगी? देखो क्या बन जाएगा यहां पर, ring as it is NH2, क्या बन गया है? NH2, para पे क्या आ गया? ब्रोमीन। तो C H three C O O H acetic acid निकल जाएगा बच्चे, क्या निकल जाएगा? Acetic acid. तो यहां पर भी, यहां पर क्या आ जाएगा? NH2 और एसिटिक एसिड रिलीज हो जाएगा। तो इसका मतलब जब जब आप एनिलीन की इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवाओगे तो एनिलीन का जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है उसको बाहर खेलने के लिए भेजोगे। एक बार कहां भेजोगे? बाहर खेलने के लिए। बाहर खेलने से ये बेनिफिट हो जाएगा कि वो रिंग के अंदर इतना ज्यादा नहीं आएगा। तो और आप क्या करवा सकते हो उसकी, मतलब एक एटम या एक ग्रुप अटैच करवा सकते हो, या तो ऑर्थो पे और या फिर कहां पर बच्चे, पैरा पोजीशन पे आप ग्रुप अटैच आसानी से करवा पाओगे। ठीक है, अच्छी बात है। चलिए भाई, ये है मेरे पास NH2, इससे बनाना मेरे को क्या, N H two N O two ये बनाना है, पैरा पे नाइट्रो ग्रुप लगाना है, और कहाँ लगाना है बच्चे, ऑर्थो पे नाइट्रो ग्रुप, और कहाँ पे लगाना है बच्चे, ऑर्थो पे नाइट्रो ग्रुप लगाना है। तो बताइए कैसे लगाऊंगा, ये कन्वर्जन मान लीजिए एक बार, इसको क्या मान लीजिए, कन्वर्जन मान लीजिए बस एक इस बार के लिए, कैसे करवाएं। तो ये तो जल्दी जल्दी जाएगा रिंग के अंदर, तो जल्दी जल्दी जाने से रोकना है, रोकना है। तो पहले इसमें क्या करवा दोगे reaction, C H three C O O C O C H three के साथ रिएक्शन करवाकर इसको बाहर खेलने भेजोगे। तो पहले क्या बनेगा बच्चे, यहाँ पर पहले बन जाएगा N H C O C H three, पहले तो ये बन जाएगा सी ओ सी एच थ्री लग गया इसके साथ, है ना, सही है। अच्छा बच्चे नाइट्रेशन हो रही है, नाइट्रेशन करवाने के लिए आप क्या डालोगे, एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर, दोनों ही कैसे होने चाहिए, कॉन्सेंट्रेटेड होने चाहिए। <coughs> तो क्या बन जाएगा आपके पास, जैसे ही कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री डालोगे तो आप, तो यहां पर आ जाएगा आपके पास N H C O C H three, ठीक है। एक बार पैरा पे एन ओ टू लग जाएगा, प्लस में प्लस में प्लस में, और एक बार रिंग एज इट इज, यहां पर क्या बन जाएगा N H C O C H three, एक बार ऑर्थो पे क्या लग जाएगा बच्चे, एन ओ टू लग जाएगा। अब इस ग्रुप को उड़ाने के लिए, इस ग्रुप को उड़ाने के लिए क्या करवाओगे बच्चे, हाइड्रोलिसिस। क्या करवाओगे बच्चे, हाइड्रोलिसिस। इसको H मिल जाएगा, इसको क्या मिल जाएगा OH, इसको H मिल जाएगा बच्चे, इसको क्या मिल जाएगा OH। तो फाइनली हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा बच्चे, क्या आ जाएगा हमारा आंसर आ जाएगा। अच्छी बात है भाई, कर लेंगे, हाँ जी सर कर लेंगे, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से क्या होगा, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, आ सामने पहाड़ हो सिंह की दहाड़ हो, वीर तुम डरना नहीं, वीर तुम भागना नहीं। भागेंगे नहीं भाई हम कहीं से भी, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट एक्शन। क्या सर एनिलीन जो है, एनिलीन ये फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन वगैरह भी रिएक्शन करवाएगी क्या, जैसे C H three C L Friedel Craft acylation reaction करवाएगी क्या, तो आंसर आएगा बच्चे नहीं। एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन और एसाइलेशन रिएक्शन नहीं देती। Aniline does not give Friedel Craft alkylation और acylation reaction. Why sir why, ऐसा क्यों है सर, क्यों है? क्योंकि इसमें हम लेविस एसिड यूज करते हैं बच्चे, क्या यूज करते हैं, लेविस एसिड। और ये खुद कौन है, ये लेविस बेस। एनिलीन खुद कौन है, एक लेविस बेस है। तो जब लेविस बेस और लेविस एसिड अपने आप ही रिएक्शन करके बैठ जाते हैं, A L C L three बेचारा इसके लोन पेयर को अपने पास ही बुला लेता कि मेरे पास ही आ जा, तू क्या करेगी, ठीक है, कहाँ जाएगा लोन पेयर भाई, तू कहाँ जाएगा। तो इसलिए फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन और फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन रिएक्शन यहां पर नहीं देगी कौन, एनिलीन। तो चलिए students finally last chemical property की तरफ बढ़ते हैं, that is Hofmann mustard oil reaction. कोई इंपॉर्टेंट रिएक्शन है नहीं भाई, आप करना चाहते हैं कर भी सकते हैं, नहीं करना चाहते हैं छोड़ भी सकते हैं आप, ठीक है। तो क्या है, आपके पास है primary aliphatic amine C H three C H two N H two, ठीक है, प्राइमरी होनी चाहिए, एलिफेटिक अमीन होनी चाहिए। ये जब कार्बन डाइसल्फाइड के साथ रिएक्शन करती है, मतलब सी एच टू के साथ, सी एच टू के साथ, किसके साथ, सी एच टू के साथ, तो क्या होगा देखो, लोन पेयर है, ये कहाँ अटैक करेगा बच्चे, कार्बन पे, और ये बॉन्ड किस किस तरफ शिफ्ट हो जाएगा, सल्फर की तरफ, क्योंकि सल्फर ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है ना कार्बन से, और इस कार्बन पे डेल्टा पॉजिटिव चार्ज है, तो ये लोन पेयर तो यहीं अटैक करेगा ना, न्यूक्लियोफिलिक अटैक, अटैक होगा। तो क्या बन जाएगा, देखो क्या बन जाएगा, C H three C H two N H two, ये जुड़ जाएगा सी कार्बन के साथ, double bond S double bond S, देखो डबल बॉन्ड एस, और इस एस पे आ जाएगा बच्चे नेगेटिव चार्ज, क्या आ जाएगा इस एस पे, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। अब इस नाइट्रोजन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव, तो इस नाइट्रोजन के पॉजिटिव चार्ज को खत्म करने के लिए हाइड्रोजन को अपनी बलि देनी पड़ेगी, और सल्फर का नेगेटिव इस हाइड्रोजन पे क्या कर देगा, अटैक कर देगा। तो क्या बन जाएगा finally, C H three C H two N H single bond C double bond S और सिंगल बॉन्ड एस एच, ये बनेगा। क्या बनेगा ये सोच लो खुद से, देखो ऐसे सोच लो, इस नाइट्रोजन पे से एक हाइड्रोजन हटाकर इस सल्फर पे लगा दो, देखो इस सल्फर पे लगा दी, और C double bond S as it is, C double bond S as it is, और यहां बच जाएगा एन एच, यहां बच जाएगा एन एच, और ये लग जाएगा। जब आप इसको फर्दर हीट करते हो, क्या करते हो, फर्दर हीट, किसकी प्रेजेंस में हीट करना पड़ेगा बच्चे आपको, मर्क्यूरिक क्लोराइड, मरकरी क्लोराइड मतलब H G C L two की प्रेजेंस में आप क्या करोगे बच्चे, इसको हीट करोगे, तो क्या प्रोडक्ट बन सकता है सोचिए। तो देखिए क्या बनेगा प्रोडक्ट यहाँ पर, C H three C H two, देखिए C H three C H two as it is, N as it is रहेगी हमारे पास, क्या रहेगी, एन एज इट इज रहेगी। यहां से एच हटा दो तो N double bond, N double bond C double bond S double bond S, ये फाइनल प्रोडक्ट आएगा भाई इसका। ये क्या आएगा हमारे पास, फाइनल प्रोडक्ट आने वाला है। प्लस में क्या निकलेगा, देखो एच भी है सी एल भी है, तो क्या निकलेगा बच्चे, एच सी एल, क्या निकलने वाला है, एच सी एल। प्लस में और क्या निकलेगा, मरकरी और सल्फर मिल जाएंगे तो क्या मिल जाएगा, H G S, mercuric sulphide release हो जाएगा। यह है होफमैन मस्टर्ड ऑयल रिएक्शन, कुछ पल्ले नहीं पड़ा सर, ठीक है, है ना। चलो एक रिएक्शन और करते हैं, उससे पल्ले पड़ने की कोशिश करवाएंगे हम आपको। C H three N H two है, रिएक्शन करवाएंगे किसके साथ बच्चे, C double bond S, C double bond S के साथ। तो क्या बनेगा, इस एच को यहां भेज दो, तो देखो C H three N H, C H three N H, एक एच इस एच के पास चली गई, इस एस के पास चली गई, तो एस एच बन गया। C double bond S as it is रहेगा, सी डबल बॉन्ड एस, इसके साथ बॉन्ड, इसके साथ बॉन्ड। अब किसके साथ रिएक्शन करा दोगे, मर्क्यूरिक क्लोराइड के साथ। तो क्या करना है, C H three H it is, C H three H it is, N और सी का डबल बॉन्ड कर दो, एन और सी का डबल बॉन्ड, और इस सी का इसके साथ डबल बॉन्ड है ही, इसके साथ डबल बॉन्ड है ही, इस एस एच को बाहर भगा दो, इस एच को बाहर भगा दो, तो प्लस में क्या बन जाएगा, एच जी और एस मिल जाएंगे तो क्या बन जाएगा, एच जी एस, और एच और क्लोरीन मिल जाएंगे तो क्या बन जाएगा, एच सी एल। इसी रिएक्शन को क्या बोलते हैं, होफमैन मस्टर्ड ऑयल रिएक्शन।
तो स्टूडेंट्स यहां पर हमारे पास chemical properties of amines क्या होती हैं, कंप्लीट होती हैं। आई होप आपको chemical properties of amine और ये जो चैप्टर था amines का ये अच्छे से क्लियर हुआ है। भाई देखिए आज हम बेसिक प्रॉपर्टी वाला जो मैंने आपको बोला था कि लास्ट में करेंगे वो इस वीडियो लेक्चर में हम नहीं कर रहे हैं, सॉरी फॉर दैट, ठीक है। तो इस वीडियो लेक्चर में वो नहीं करेंगे, उसके लिए एक सेपरेट वीडियो लेकर आएंगे हम आधे घंटे की। तो आप बेसिक स्ट्रेंथ ऑफ amines या बेसिक ऑर्डर ऑफ amines को पढ़ने के लिए, समझने के लिए आप उस वीडियो लेक्चर पे चले जाएंगे। बस एक दो दिन में वो वीडियो लेक्चर आ जाएगा, तो टेंशन मत लें आप उसकी बिल्कुल भी। तो आपको ये वीडियो लेक्चर कैसा लगा भाई कमेंट में जाइए और हमें बताइए, ताकि हमें इससे हौसला मिले और हाँ आपके लिए हम और भी अच्छी अच्छी वीडियो लेकर फिर से हाजिर हों। तो thank you for joining with us.